जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाडलो लाडलियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY पर। दोस्तों ये वीडियो मैं लेट नाइट दे रहा हूँ, लेकिन इसके पीछे एक रीज़न है बहुत ही इंपॉर्टेंट। अभी मेरे को एक जानकारी मिली है, मेरी एकेडमी का एक बच्चा हेमंत साहू नाम का झारखंड से, ठीक है लाडलो, इसका पहले फॉर्म रिजेक्ट हो गया था बिकॉज ऑफ नेम, यानी नाम नेम के कारण, उसके खुद के नेम के कारण इसका फॉर्म रिजेक्ट हो गया था। फोटो सिग्नेचर का कारण नहीं था। इसमें क्या था कि इसके जो पहले एसएससी की जो आईडी बन रखी थी उसमें इसका नेम और अभी जो हमने फॉर्म भरा था तो हमने अपडेट वर्जन भरा था, तो अपडेट वर्जन भरा था तो उसमें क्या हुआ कि उसको फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया गया। लेकिन हमने एसएससी को एक मेल किया था, तो एसएससी ने बताया था कि आप हमको मेल कर सकते हो। ये एसएससी की ऑफिशियल मेल साइट आपको बता दूं, ये जो ऑफिशियल मेल साइट दी हुई है एसएससी की, देखो W W dot S S C E R dot O R G, इस पे हमने एक मेल किया था कि भाई ऐसा ऐसा कारण है, आपने गलती से इसको रिजेक्ट कर दिया है, प्लीज एक बार रिक्वेस्ट है कि आप चेक करिए। तो एसएससी की तरफ से देखो रिप्लाई आया है। साथ ही एक चीज और आई है, मैं आपको बताता हूँ। This is regarding your candidate, you are constable GD in armed police forces CAPF NIA SSF rifleman in Assam rifle 2021, you have been found be a provisional eligibility for the instant examination, यानी आप सही पाए गए हो अभी जो एग्जाम हो रहा उसके लिए। You are request to visit the website W W dot S S C E R dot O R G, जो इसकी ऑफिशियल साइट है, इस पर विजिट करके आप अपना चेक कर लीजिए एग्जामिनेशन। और लाडलो मैं बताऊं, इसका बच्चे का एडमिट कार्ड आ गया भाई, हेमंत नाम का ये बच्चा, मैंने बताया था पहले इसका रिजेक्ट हो गया था और साफ साफ नॉट एक्सेप्टेड दिखा रहा था, लेकिन जब हमने मेल किया एसएससी की ऑफिशियल जो वेबसाइट है, ये जिस बिलोंग करता वहां से, आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हो, आप कौन से जोन में आते हो, उस जोन की जो ईमेल आईडी है उस पर जैसे ये देखो contact S S C E R at government dot in, इस पे आप भी कनेक्ट करिए, ठीक है। इसी प्रकार आपके जो भी जोन की जो भी है उस पर कनेक्ट करिए, ऑटोमेटिकली आपको रिप्लाई भी आएगा। और साथ में एक चीज़ और बताऊं, इस बच्चे की जो एग्जाम डेट है वो 15 दिसंबर डिसाइड करके एग्जाम डेट भी दे दी गई है, लाडलो ध्यान रखना, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इस बच्चे का, देखो ये एडमिट कार्ड ये है, हेमंत नाम का बच्चा है, ये मेरी एकेडमी का बच्चा है, इसका फॉर्म रिजेक्ट हो गया था, तो मेल की उसकी वजह से इस बच्चे का वापस फॉर्म रिजेक्ट एक्सेप्ट हो गया। यहाँ पे एप्लीकेशन प्रोविजनली एक्सेप्टेड, और इस बच्चे का जो एग्जाम डेट दी गई है वो दी गई है 15 दिसंबर, ठीक है। इसके कोई प्रॉब्लम नहीं थी, थोड़ी नेम में थोड़ी सी हल्की सी प्रॉब्लम थी, उसकी वजह से ये परेशानी हो गई, लेकिन अब ये बच्चा आसानी से पेपर दे पाएगा। और ये खुशी की बात है लाडलो। साथ ही मेरा कहने का मतलब आपको ये है कि आपके भी अगर ऐसी कोई परेशानी है तो आप भी करिए, अपने दोस्तों को भी शेयर करिए ताकि वो भी, उनको भी पेपर देने का मौका मिल सके। आप ईमेल के माध्यम से अपनी जानकारी भेजिए और जो भी आपकी प्रॉब्लम की वजह से रिजेक्ट हुआ उसको अच्छे से लिखिए कि ये प्रॉब्लम नहीं है महोदय, प्लीज़ एक बार चेक कर लीजिए, ठीक है लाडलो। तो मुझे भी बेहद खुशी है और आप याद रखिए इस प्रकार से काम करिए ताकि आपका काम बन जाए लाडलो। जय हिंद, जय भारत।